हेलो एव्रिवान, वेलकम तू केमिस्ट्री रियन, अच पिठे अपां क्लास 12 दा टर्म 2 वास्ते चैप्टर और्गानिक कंपाउंद्स कंटेनिंग नाइट्रोजन इन्दे विच्चों दी इंपोर्टेंट क्वेश्चन्स टर्म 2 वास्ते ओ स्टडी करने है कि केड़े केड इक स्वाल होएगा तिन नंबर दा तो इक नंबर वाला स्वाल था बेटे कितों वी पुछया जा सकदा है ते थ्री मार्क्स वाले क्वेश्चन्स जेड़े हैं वो उमीद किती जान दिया है कि वो इंपोर्टेंट स्वाल दे विच्चों ही आनगे इस चैप्टर दे विच बेटे आम तो औरते असीं चिरफ अमीन्स थे डाइम्स दाइजोनियम क्लॉरइड बेंजीन डाइजोनियम क्लॉराइड इन दो मेन compounds बारे आपा पढ़ दें, so amines जेड़ी हैं, वो primary, secondary, tertiary amines हो सकती हैं, ते इस तो इलावा aromatic amines दे विछ aniline आपा पढ़ दें, पैठे amines जे आपा गल करिये, तो they all are derivatives of ammonia, ammonia मतलब NH3, ठीक है, जदो ammonia दे विच एक H दी थांते, R आजानदा है, जीनों असी R NH2 के दिनने हैं, लोन पे अरिंदे कोले हैं, दिस प्राइमरी amines, और जदो दो हाइड्रोजन दी थांते, R गुरूप लग जानदा है, यनि की R2 NH, ये सिकेंडरी amines होईगी, और इसे तरीके नाल, जे एस तरा लिख दिये, तो this is tertiary amines, और जदो एक हाइड्रोजन दी थांते, ammonia दे विच एक हाइड्रोजन दी थांते, बंजीन गुरूप आ जानता है, तो this is aniline, ठीक, तो आपा मेंली इना कंपाउंद्स बारे ही गाल करनी है, तो इस चैप्टर दे विच्चो आपा नो जेड़े स्वाल पुछे जा सकते है, तो सबतो पहला इनन दिया physical properties थे, यनि solubility पानी दे विच है जा नहीं है, जे है, तो क्यों है, boiling points कि इन्दा ज होंदा है, इलेक्ट्रों सा, जिन्हों ही डोनेट कर सकती है, तो amines are basic in nature, लुइस बेस दी तरह काम कर दिया है, तो primary, secondary, tertiary, aromatic, ammonia इनना सारे हैं दे विच्चो केड़ा ज्यादा basic होएगा, केड़ा कट, तो इन दे ते बहुत ही important स्वाल बंद है, इस दे बाद बिटा primary, secondary, tertiary amines, aliphatic, aromatic amines जापा जे distinguish करना है, तो उन दे लिए कुछ टेस्स है, distinction ते अदारित स्वाल भी पुछा जाना बहुत ही ज्यादा important probability केरी करता है, लास्ट है बेटा, इस चैप्टर चो जडिया named reactions है, उनना ते अदारित, 3 marks दा स्वाल भी पुछा जा सकता है, ते 1 mark दा भी स् स्वाल पुछ दे भी जे, असी एही स्वाल कर लिये, ता असी पास हो जांगे, बेटा, इक चीज याद रखो, कि तो अनु जड़े most important questions है, ओ एक तरहां दा idea दे भी चैप्टर चो स्वाल इस तरीके नाल पुछे जानगे, तो कि स्वाल लान दे गिनते ता infinite है, ठीक है, त जे तुसी ए स्वाल हल कर दे हो, जेड़े तो अनमें दास रही है, ता तुसी एदना दे होर जेड़े संभव questions हैगे है, उनना नु भी handle कर पाऊंगे, तो सब तो पहला बेटे अपा गाल कर दे है, properties of amines तो जेड़े पुछे जा सकते स्वाल है, जे में boiling points सी गाल करिये, त primary, secondary, tertiary amines इनना दे विच्चों दे boiling points सब तो वद primary amines दा होएगा, ठीक है, ते जे अपा गाल करिये boiling points दी, ता boiling points as compared to alcohols, amines दे boiling points low होंगे, क्योंकि amines दे molecule आपस चे इन्नी strong hydrogen bonding नाल नी चुड़े होंदे, alcohols दे molecule आपस दे विच्च, एक alcohol molecule, दुझे alcohol molecule दे नाल, strong hydrogen bonding नाल जुड़े होंदे, जिस करके alcohols दे boiling point higher होंगे, ते amines दे boiling point lower होंगे, जेड़े lower member हैं amines दे, वो पानी चे कुल जानदे है, पर जेड़े higher member है, वो नहीं कुल दे, क्योंकि higher member चे R group बहुत बढ़ा हो जानद है, ते R group जड़ा है, वो hydrophobic part है, वो पानी तो दूर जानदा है, ठीक है, aromatic amines दीजे गाल करिये, तो प्रैक्टिकली पानी चे insoluble है, हुन इन आते है था, आरे, देखो question आतो आदे सामने पुछया गया है, कि methyl amine दा boiling point जड़ा है, वो लेस होंदा है, मिथे नोल नालो, त point लेस हुनदा है, क्यों लेस हुनदा है? क्योंकि इन देच हाईडरोजन बांडिंग काठ हून दी है, क्यों काठ हून दी है? क्योंकि नाइट्रोजन दी electronegativity oxygen दे मुकाबले काठ है, तो इसे तरह ही primary amines दा जड़ा boiling point है, वो higher हुन दा है as compared to tertiary amines, क्यों? तो primary amines दे पॉसिबल ही नहीं हुन दी, जिस करके primary amines दे boiling points दे रहे है, वो ज्यादा हूनगे, इसे तरीक के नाल हुन solubility दे अधारित question आ गया कि ethylamine पानी चे solubile है पर aniline नहीं है, यहाँ स्वाल अलदा पुछा जा सकता है कि aliphatic amines पानी चे solubile हुन दी है, aromatic amines नहीं हुन दी है, तो answer की है इंदा कि पानी दे विच ओही चीज solubile हुएगी जेडा hydrogen bond बनाएगा, तो एथे तुसे पानी दे नाल hydrogen bond बनाके show करने, this is the hydrogen bond, next आजानदा है बिटा, basic character of amines, जिन्दे सब तो important चीज है कि amines gas phase दे विच, tertiary amines सब तो बाद basic होएगी, than secondary, than primary, than ammonia, ते जे अपा solution, aqueous phase दे गाल करिये, ता उत्थे order बदल जानदा है, उत्थे secondary amines बाद basic हो जानदी है, क्यों? क्योंकि basic strength चेड़ी है न, वो इकता प्लस आई effect यहने कि electron releasing effect of alkyl group ते depend करती है, then solvation effect, जिन्दों आप hydrogen bonding कहनने है, या steric factors, तिन चीज़ां ते है, depend करती है, जिटे aromatic amines है, वो weaker bases होंदे है, than ammonia, उन बेटे कोई भी base है, वो base क्यों है, क्योंकि उन्दे को ले electron pair is available for donation, R group जड़ा है, वो electron releasing group है, अपने electron एहे nitrogen नूँ दे देगा, ताकि एहे जड़ा electron pair है, एह donation वास्ते available हो जए, ठीक है? एनू प्लस आई effect कहा दिन्ने अप्पा, पर जे आप्पा देखिए, बेंजीन रिंग जित्थे आजान दी है, उत्थे की होएगा? उत्थे जड़ा एहे nitrogen दे उत्थे lone pair है, एह बेंजीन रिंग दे नाल resonance चला जाएगा, as a result, कुछ इस तरीक के दे नाल अपने को ले intermediate आ जान दा है, एथो ने electron जड़ा है, वो बेंजीन रिंग दे नाल resonance चला गया, कुछ है इस तरह, तो एथे जड़ा, you can see कि this electron pair is not available for donation, एह main reason है कि aniline एक weak base है, electron pair is not available for donation, तो बेटे basic strength दे जिद्दन दा भी तो अनुस वाल पुछा जाएगा, जेता gas phase ची पुछा जान दा है, तो तो उसी कहना है कि tertiary amine सब तो वद basic होएगी, पर जे solution phase ची पुछा जान दा है, तो उत्थे secondary जड़ी है, सब तो वद basic हो जान दी, उन्ही से ते अधारित वाननु कुछ इस तरीके नाल question पुछा जा सकते हैं, कि जिन्ना इस सारे इन्ना अरेंज करो, कि केड़ी सब तो वद basic होएगी, केड़ी सब तो cut basic होएगी, इसे तरीके नाल, तो इन्ना दे answers बेटे, तो अधेको लेत्थे सामने दित्ते गए हैं, तो इस तरीके नाल, three marks दे which question पुछा जा सकता है, ते जिड़ा भी एक order पुछा जाएगा, तुसी उन्दा why, कि ए तुसी order क्यों लित्ता है, ओ भी explain करना होएगा, एक बेटे already इन्दे ते means chapter दे, आनलीन is a weaker base than cyclohexyle amine, आंसर मुड़किड के ओही आ जाने है, बार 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 स्वाल दी, शकल कोई भी हो सकती है, वाई एनलीन is less basic than ethyl amine, ठीक है, तो इस जड़े स्वाल है, ए पेपर च पुछे जान दी काफी संभाव ना है, देन जन्या भी amine या chemical properties है, या reactions है, उन्ना memory chart बना लनने है, बाटा, memory chart जड़े हना, वो काफी helpful हुन दे है, आपानों की paper दे विच कोई स्वाल की तो वी unpredictable आजवे, उन्जे वे, एह as base काम करदा है, तो acid देनाल जो तो react करांगे, तो salt बनेगा, chloroform और KOH दी presence दे विच करवाईलमीन reaction शो करदा है, primary amine, तो इन्दी foul smell हुन दी है, nitrous acid दे नाल, N2 gas release हुन दी है, तो जे अपा Rx पादिन ने है, alkyl halide primary amine अड़ कर दे है, तो exhaustive alkylation हुन दी है, इन्दी है, इन्दी होफमेन अमोनोलिसिस भी कहन दे है, इसे तरीके नाल, अपने को ले, aniline दिया reactions, जे तो सित्या अनल देखो, तो aniline जड़ है, इन्दा memory chart देखो, सब तो पहला benzene diazonium chloride बनाया है, जिस reaction नो, diazotization कहनने है, जे aquose bromine दे नाल, aniline react कर दी है, तो 246 tribromo aniline बन्दा है, पर एही जे acetic anhydride दी presence bromine react कर दी है, तक एवल single substituted product बन्दा है, देन, acyl chloride जे आपा, मतलब, इन्दी acetylation जे कार दिनने है, तो इन्दू अपा, protection of aniline भी कहनने है, protection दा की मतलब हुन्दा है, protection ते based question तो अनू पुछा जा सकदा है, काफी importance वाल है, हुने आपा कर दे है नू, then concentrated HNO3 दी, concentrated H2SO4 दी reaction जे देखिये, ता ए रियक्षन अपने आप जी एक unique है, क्योंकि अथे para product, meta product ते ortho product तिन्नों ही बन रहे है, then, जे आपा, acetylation followed by nitration, पहला आपा aniline दा NH2 group जड़ा है, उन्हों protect कर दिनने है, ते फेर आपा nitration कर दे है, उत्थे अपने को ले, और्थो नाइट्रो ते पैरा नाइट्रो aniline जड़े है, products बननगे, then, जो दो sulphonation केरी किती जानती है, ते ज्विटर आयन दा जिकर, ए बहुत ही important part है, ज्विटर आयन जड़ा है, ए बायो मॉलिक्यूल चे भी पुछे आ जानदा है, ते एथे भी aniline निया as base treat कर दे है, ता कोई V acid पामाँगे, Lewis acid पामाँगे, ता salt is formed, उन इन्दे ते अधारित questions दे विच्चो, सब तो important स्वाल जड़ा, तो उन्नू पुछे जा सकता है, कि amino group दी protection दा की मतलब हुन्द है, या कहलो कि acetylation of NH2 group जड़िया है, वो इन्दी activity नू क्यों reduce कर देंदे, बेटे अथे अपनू resonating structure जड़ा में उन्नू हुने ही बना के दिखाया सी न, वो समझना बहुत ज़रूरी है, जदू aniline दे विच्च जड़ा NH2 group है, ए अपने electron बेंजीन रिंग नू दे देगा, ते उस time ते बेंजीन रिंग देखो ले, negative charge जादा आजेगा, इनना तीन पुजीशना ते negative charge आजेगा, और aniline दे अपना electron pair सी available for donation वो हुन available नई रन दा, बेंजीन रिंग दे उत्ते negative charge आजेगा, ते aniline दे NH2 group दे उत्ते थे positive charge आजेगा, बेंजीन रिंग नू एक्टिवेट करता NH2 group ने, पर जे इसे NH2 group दे आपा ऐसे टाइलेशन कर दिये, मत इत्ते COCH3 group लगा दिये, NH2 दी एक H दी थाँते, आपा COCH3 group लगाता, उन दिनाल की होएगा, कि बेंजीन रिंग को ले electron नी जान दे, बलके electron जड़े है, वो COCH3 group को ले चले जान गे, अथे double bond बांचेगा, ठीक है, नतीजे वजों हुन बेंजीन रिंग दे उत्ते extra negative charge नह नहीं आया, बेंजीन रिंग दे अक्टिव एने नहीं बनाया, तो बेंजीन रिंग दे एक्टिविटी है थे, रिड्यूस हो जाएगी, इसनों अपा कहने protection of amino group, नेक्स्ट बेटा, reactions of disonium salt है, जो कि बहुत important है, sandmere reaction, getterman reaction, idobenzीन की में बन दिया है, bald schemen reaction, direct benzीन की वे बना सकते हैं, जो तो अपा benzीन disonium chloride दे गल कर दे हैं, तो अच्छे रखो, N2 positive, Cl negative, benzीन रिंग दे उपपर लगया है, benzीन disonium chloride, और इंदे नल, benzीन, phenol, nitrobenzीन, and coupling reaction वाले products, chlorobenzीन, bromobenzीन, idobenzीन, fluorobenzीन, यह सब बनाये जा सकते हैं, तो हुन आपा कुछ named reactions देख लैने है, जिमें, coupling reaction सब तो पहले आ जान्दी है, जिन्दे च डाई फॉर्म किती जान्दी, तो डाई किस तरह बन दी है, coupling reaction दे, through बन दी है, डाई, ओके, देन इस दे बाद आन्दी है, sandmere reaction, sandmere reaction दे विच बंजीन disonium chloride, cuprous chloride देनल रियक्ट करके, chlorobenzीन बनान दे हैं, और इसे चीज़ दे विच, जे अपा cuprous chloride दे थांते, copper and hydrochloric acid या hydrobromic acid ला लगने हैं, तो अपने को ले bromobenzीन ते chlorobenzीन दोनों बन साकते हैं, इसे reaction आप पकामाँगे, gatterman reaction, next है अपने को ले BALS-schemen reaction, जिन्दे विच फ्लोरो बंजीन सा दे को ले, benzीन disonium chloride तों त्यार हों दी है, then इस दे बाद shortenbombin reaction, जिन्दे च असी primary amine दी 1H दी थांते, COC6H5 यानी benzoil group लगा दिन्ने, तो primary amine दी 1H दी थांते, COC6H5, तो अपने को ले benzoylation reaction कैरी किती जान दी है, amines दी shortenbombin दे विच, next is very very important reaction, इस reaction दे ले बेटे, मैं examination कै सकती है, कि ये 100% sure reactions दे विच्चो इक है, जिड़ी पुछी जाएगी, carbolamine reaction, carbolamine primary amines द्वारा शो किती जान दी है, chloroform और alcoholic QHD presence दे विच, foul smelling substance यानी कि isocianide बन जान दा है, so a reaction बेटे, काफी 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 important reaction है, इस करके इन दी तब maximum return practice करो, इस दे बाद आन दी है, diazotization, जिन्दे विच असी benzene, disonium, salt बनान दे हाँ, देख करना की है, aniline लेनी है, sodium nitrite और HCl, in situ बेटा, nitrous acid त्यार किता जान दे है, HONO, nitrous acid जड़ा है, वो aniline नाल रियक्ट करके, benzene, disonium, chloride बनान दे, then coupling reaction, जेड़ी तुसी पहला भी पढ़ चुके हो, phenol जे नाल, orange color दी डाई बन दी है, और aniline दे केस दे, which it is, yellow color dye, so coupling reaction, जिन्हों सी disonium chloride दे थुरू, बना आजान वाली dye दे नामते कर दे है, sandmere reaction, getterman reaction, आम तो और ते बटा, दोनों ही same product दिन दी है, फरक सिरफ reactant दा है, cuprous chloride in presence of HCl, ता हे है sandmere reaction, और जे copper tube in presence of HCl, then it is getterman's reaction, then gaberyl thalimide synthesis, thalimide, emide दा मतलब है, COCO double nitrogen दे नाल, NH, पेटे ermide दा मतलब हुनदा है, CO NH2, तो जोदो आहाँ H2 दी थां ते H होवे कल्ला, तो another CO, that is emide, तो thalimide दे विच, जोदो alcoholic QH पावांगे, ता इस H दी थांते K आ जाने, और then Rx पावांगे ता, K दी थांते अथे R group लग जाने, then अहां R NH2 जड़े सेपरेट होजेगा, और अथे thalic acid बन जाएगा, तो gaberyl thalimide दे नाल, primary amines can be prepared, तो इस reaction दे बाद, अगली reaction है, Hoffman Bromamide reaction, जिन्दे च एसिड एमाइड तो, एक कारबन काट वली, primary amine तियार किती जान दी है, इस reaction is also one of the very very important reactions, इस करके इन्हों maximum written practice करो, उन्हां अन्दा है टापिक जड़ा अपना काफी important है, कि जे असी primary, secondary, tertiary amines दे विचे distinction करनी है, distinguish करना है, chemical test दे थू, तो उन्हें लिए Hinsbergs test होंदा है, Hinsbergs test बेटा, benzene sulfonyl chloride, one more question पुछा जा सकता है, कि Hinsberg test केड़े reagent नल क्यारी किता जान दा है, तो इन्दे लिए reagent दा नाम है, Hinsbergs reagent, और Hinsberg reagent दा chemical name है, benzene sulfonyl chloride, इन्दे इच reaction कुछ इस तरह होनी है, कि HCl निकल जाना है, amines दे विच्चों, इक H, और Hinsberg reagent दे विच्चों, Cl, तो बाकी चीज़नों आप जोड़ दावांगे, जो चीज बन दी है, that is soluble in alkali, secondary amines दे विच्च की है, कि जड़ा भी product बनेगा, that will be insoluble in QH, tertiary amines तर react ही नहीं कर दे, क्योंकि tertiary amines को ले, कोई hydrogen नहीं हुन दी, जड़ी इस Cl दे नाल निकल जे बाहर, so this is very, very important reaction, very important concept, three marks दे विच्च बेटे, primary, secondary, tertiary amines दी, distinction पुछी जा सकती, then, जे अपा मनलो, aliphatic amines और aromatic amines, aniline और इंदे विच्च का, differentiate करना होवे, ता असी carbyl amines दी, help नहीं ले सकते, क्योंकि carbyl amines जड़ी है, वो दोन्नो primary amines होन करके, carbyl amines reaction शो कर दी है, ठीक है, so इना जे जे असी distinction करनी है, ता असी azodite test करांगे, जित्थे की सिरफ aromatic amines जड़ी है, OA test देगी, azodite test, aliphatic amines जड़ी है, azodite test नहीं दिन दी, OEV secondary, ते tertiary amines, वो जड़ी है, carbyl amines test नहीं देगी, ठीक है, so इस तरीके दे नाल तो अनू स्वाल पुछा जा सकता है, कि दसो इनन अनू अपां किवें chemically distinguish कर सकते हैं, so answer नाल दी नाल तो अनू इत्थे दित्ते गए है, last दे विच बेटा, तो अनू पुछा जा सकता है, कि complete the reaction, so complete the reaction दे, answers जड़े हैं, इत्थे तो अड़ी सामने, लिखे गए हैं, तुसी एनन नू पाढ़ सकते हूँ, बिलकुल, last conversions आनी हैं, जदो तुसी सारिया reactions, इस chapter जो थोरोली कार लेंदे हूँ, ता you should be able to give, proper answer to such conversions, जिवें benzene, diazonium, chloride तो, benzoic acid बनाना है, ता अपा पहले, cyanobenzene बना वांगे, जिन्दा hydrolysis दे बाद, benzoic acid बनेगा, जिवें benzene, diazonium, chloride, तो अपा नू, benzoen बनाना क्या जानदा है, so this is the reaction, तो बटा, उन में हैं, उमीद कर दी है, कि तो अनू सारे अनू, जो important questions दस्टे है, इस chapter चो, तो अनू समझ लागगे होंगे, main चीज ए है, कि अपा स्वाल, कोई नहीं छड़ना होंदा, सिरफ ए देखना होंदा है, पि पेपर चे स्वाल, केड़ी-केड़ी शकल च पुछा जा सकता है, केड़ी wording हो सकती, तो पूरा comprehensive, जे तुसी chapter समझना है, तो अमीन स्टे बेस्ट, एक फुल वीडियो औरड़ी, पब्लिश हो चुक है, अप्लोड किता जा चुक है, उत्थो तुसी देख लो, इस important questions जी जड़ी PDF है, ओ टेलिग्राम चैनल ते तो अनू visible रहेगी, तो I hope बिटा है कि तो अनू, important questions वाली जड़ी queries सी हुन्नों, solve होगी होएगी, so thanks for watching,